तो देखिए दोस्तों, आज हम लेके आए हैं NCERT क्लास 8 की आ, बुक और इसमें ये जो बुक है यह है सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन। तो इसमें हम पार्ट वन करेंगे जो कि है भारतीय संविधान। और आपको बता दें कि यहाँ से हर बार दो से तीन प्रश्न जो हैं वो हर बार एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो इसके लिए हमारे पास ये पेपर भी है और हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे भी। ये देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 115, ये भी यहीं से पूछा गया था। तो ये 2017 में पूछा गया था। इसके अलावा ये हमारे पास 2018 का पेपर है और यहाँ से भी दो क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए थे। तो देखिए एक सौ वन थर्टी सेवन, तो ये भी क्वेश्चन भी यहीं से पूछा गया था कि भारत में संविधान को अंगीकृत कब किया गया था। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए 140 जो क्वेश्चन है ये भी यूटेट 2018 में पूछा गया था कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी शब्द कब जोड़े गए थे। तो ये हमारे पास सेट डी है 2018 पेपर का। तो अगर आपके पास भी है तो आप भी ये सेम क्वेश्चन देख सकते हैं। तो तो इस प्रकार से देखिए इसको इस चैप्टर से हमेशा जो है आ, दो से तीन क्वेश्चन हर बार पूछे जा रहे हैं। तो इसमें जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है केवल हमने उन्हीं पॉइंट को नोट किया है जो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। तो इस प्रकार से ये भारतीय संविधान है और आप देख सकते हैं जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसको हमने नोट कर लिया। तो एक बार आपको हम NCERT के बुक में भी इसे दिखा देते हैं। तो देखिए दोस्तों इस प्रकार से NCERT की बुक है, इकाई वन दिया गया है यहाँ पे और आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये देखिए अध्याय फर्स्ट जो है वो है भारतीय संविधान। तो यहाँ पे संविधान के बारे में बताया गया कि संविधान की आवश्यकता क्यों पड़ी, तो इस बारे में यहाँ पे दिया गया। देख सकते हैं यहाँ पे किसी भी देश में संविधान की जरूरत क्यों पड़ी। और इसके साथ साथ यहाँ पे एक नेपाल, ये देखिए यहाँ पे नेपाल के लोकतंत्र के बारे में बताया गया कि ये कहा गया है कि नेपाल में 1990 से पहले और 1990 के बाद भी अगर हम बात करें तो यहाँ पे राजा का तंत्र था यानी राजतंत्र था। लेकिन 2006 में जो है आ, कई सालों के बाद जब यहाँ पे जन आंदोलन लगातार होता रहा तो नेपाल में भी लोकतंत्र की व्यवस्था की गई और लोकतंत्र बना। तो इस प्रकार से अपन नेपाल के बारे में दिया गया है। इसके अलावा कुछ यहाँ पे आर्टिकल दिए गए हैं और कुछ यहाँ पे आ, आप देख सकते हैं इस प्रकार से ये बुक है और इसमें कुछ आर्टिकल के बारे में दिए गए हैं जो इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ से हमने सब ये नोट कर लिया है। तो ये इस प्रकार चैप्टर है, इसको आपको हम पूरा यहाँ पे दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे भारतीय संविधान के इसके बाद मुख्य लक्षण इसके बारे में भी हम जानेंगे यहाँ पे। और इसके बाद यहाँ पे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में दिया गया है जिनको भारतीय संविधान का जनक कहा जाता है, तो इनके बारे में भी यहाँ पे बताया गया है। इसके साथ ही देखिए हम क्या किस चीज़ के बारे में जानेंगे। तो इसके बाद हम यहाँ पर भारत के जो नागरिकों के जो यहाँ पे कर्तव्य हैं, कुछ मौलिक अधिकार भी दिए गए हैं, समानता का अधिकार, तो इसके बारे में हम यहाँ पे जानेंगे, मौलिक अधिकारों के बारे में जानेंगे, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, इसके अलावा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, सांस्कृतिक शैक्षणिक अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो ये पूरे के पूरे जो भी दिए गए हैं इसको हम यहीं पे जान लेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो देखिए दोस्तों, पहला पॉइंट है संविधान एक लिखित दस्तावेज है जिसमें किसी देश पर शासन करने के लिए नियम और कानून लिखे होते हैं। तो आपको पता होना चाहिए जो संविधान क्या है, एक लिखित दस्तावेज होता है जिसमें अगर किसी देश को शासन करना है तो वो संविधान के अनुसार ही यहाँ पर काम करता है। उसमें जो संविधान है इसमें नियम और नियम और कानून बनाए गए हैं और इन्हीं नियम कानून को देखकर ही कोई भी देश जो होता है वो शासन करता है। किसी भी लोकतंत्र को चलाने के लिए संविधान बहुत ही महत्वपूर्ण है। उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में राष्ट्रीय कांग्रेस ने संविधान सभा के गठन की मांग की मांग मांग की पहली बार अपनी अधिकृत नीति में शामिल किया। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये डेट आपको याद रखनी है कि उन्नीस सौ चौंतीस में सबसे पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने संविधान सभा के लिए गठन की मांग की थी। इसके बाद हम बात करें यहाँ पे तो दिसंबर 1946 में संविधान सभा का गठन किया गया। तो ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिए कि दिसंबर 1946 को संविधान सभा का गठन किया गया और दिसंबर 1946 से उन्नीस सौ उनपचास के बीच संविधान सभा ने स्वतंत्र भारत के लिए नवी नए संविधान का प्रारूप तैयार किया। कुछ समय पहले तक ये देखिए जो हम आपको बता रहे थे एनसीईआरटी में दिया गया नेपाल के बारे में, तो यहाँ पे देखा कि कुछ समय पहले तक नेपाल का एक राजतंत्र था, वहाँ राजा का शासन था। 1990 में नेपाल का पिछला संविधान इस सिद्धांत पर आधारित था कि शासन की सर्वोच्च सत्ता राजा के पास होगी। तो नेपाल में आपको बता दें कि काफ़ी लंबे समय से यही राजतंत्र चला हुआ आ रहा था, यानी जो सर्वोच्च साधन शासन जो है वो किसके पास था, तो वो राजा के पास हुआ करता था। लेकिन नेपाल के लोग कई दशक से लोकतंत्र की स्थापना के लिए जन आंदोलन कर रहे थे और इसी संघर्ष के फलस्वरूप 2006 में राजा की सत्ता को ख़त्म करने में कामयाबी मिली। तो आपको बता दें कि नेपाल में ये एग्जाम पूछा सकता है अगर एनसीईआरटी में दिया गया है तो, कि नेपाल में अगर हम बात करें लोकतंत्र कब से यहाँ पे शुरू हुआ तो 2006 से। इससे पहले जो था वहाँ पे राजतंत्र हुआ करता और वहाँ पे नेपाल में राजा का शासन हुआ करता था। अब हम बात करते हैं यहाँ पे भारतीय संविधान की मुख्य विशेषता क्या है। तो डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर भारतीय संविधान के पिता, उन्होंने अनुसूचित जाति के सरकारी नौकरियों में शामिल होने के लिए आग्रह किया था। तो ये पूछा जाता है एग्जाम में कि संविधान सभा के, भारतीय संविधान के पिता किन्हें कहा जाता है, तो डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर या फिर बाबा साहेब अम्बेडकर को कहा जाता है। भारत में लोकतांत्रिक सरकार का गठन कैसे किया जाए, उसमें कामकाज के नियम क्या हों, यह काम एक आदमी के वश में नहीं था। इसके लिए 300 लोगों ने योगदान दिया जो 1946 में गठित की गई संविधान सभा के सदस्य थे। तो ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि पहले कितने इसमें सदस्य थे, कितने लोगों ने योगदान दिया था, तो वो थे 300 लोग और कब 1946 में गठित किया गया था। संविधान के निर्माण के लिए तीन साल तक का तीन साल तक संविधान सभा की बैठक होती रही। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिए कि जब संविधान सभा का निर्माण बनना था तो इसमें तीन साल तक संविधान सभा में बैठक होती रही कि इसमें क्या क्या जोड़ना है और क्या क्या नहीं जोड़ना है। अब देखिए इसमें बहुत कुछ है वैसे एग्जाम बुक में यहाँ पे, लेकिन जो एग्जाम की दृष्टि से हमने केवल वही नोट किया हुआ है जो एग्जाम से पूछे जाते हैं। तो एग्जाम व्यू वाले जितने भी यहाँ पे पॉइंट होते हैं ये एग्जाम में पूछे जाते हैं और पूछे गए होते हैं, ये इंपॉर्टेंट होते हैं। तो देखिए पहला पॉइंट है यहाँ पे कि भारतीय संविधान का गठन कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत किया गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है कि भारतीय संविधान का जो गठन है वो किस मिशन की योजना के तहत हुआ था, तो वो था कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत किया गया। संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी। स्वतंत्र भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष जो थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगर हम बात करें तो भारतीय संविधान सभा की जो स्थापना हुई थी, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में पूछा गया है यहीं से। तो भारतीय संविधान सभा की जो स्थापना हुई थी वो 9 दिसंबर 1946 को की गई थी और इसी समय पहली बैठक हुई थी। तो अगर ये पूछा जाए कि भारतीय संविधान की पहली बैठक कब हुई थी तो 9 दिसंबर 1946 और इसी समय स्थापना भी कब हुई थी, तो जिस दिन स्थापना हुई उसी दिन पहली बैठक हुई थी। तो ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम बात करें नेक्स्ट पॉइंट की, तो भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। ये भी एग्जाम में बारह पूछा जाता है कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। इसके बाद हम बात करेंगे तो भारतीय संविधान को 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया तथा 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। और यही क्वेश्चन जो था वो यूटेट में पूछा गया था। और आपको बता दें कि ये क्वेश्चन बारह पूछा जाता है, इसमें आपको याद रखना है कि लागू होने की डेट अलग है और अपनाने की डेट अलग है। अपनाया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास और लागू जो हुआ था वो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। इसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि भारतीय संविधान में जो मूल अधिकार हैं वो कहाँ से लिए गए हैं, तो वो अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं। भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया और यही एग्जाम में पूछा गया था कि भारतीय संविधान को संविधान सभा ने कब अंगीकृत किया था, तो उन छब्बीस नवंबर छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो ये एग्जाम में पूछा गया था यूटेट में 2018 में। नेक्स्ट था यहाँ पे कि बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा भारत आ, आ, के संविधान की प्रस्तावना धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी शब्द जोड़े गए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये भी एग्जाम में पूछा गया था कि किस संविधान संशोधन के तहत धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी शब्द को जोड़े गए थे, तो वो था बयालीसवां संविधान संशोधन। इसके बाद अगर हम बात करें भारत के संविधान में उद्देशिका का विचार जो लिया गया है वो यूएसए के संविधान से लिया गया है, जबकि उद्देशिका की भाषा जो है वो ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दो क्वेश्चन बन जाते हैं यहीं से कि उद्देशिका का विचार जो लिया गया है वो फिर से एक बार आपको बता रहे हैं कि यूएसए से लिया गया है, लेकिन इसका जो भाषा है वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया। तो यहाँ से दो क्वेश्चन ये भी बन जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है और बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत के संविधान में समवर्ती सूची को ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। समवर्ती सूची को कहाँ से लिया गया है, तो ये ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। और इस सूची में ऐसे विषय शामिल हैं जिन पर केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकती है। तो देखिए जिस प्रकार से अगर हम बात करें, कुछ नियम ऐसे होते हैं जो केंद्र के होते हैं, कुछ राज्य के होते हैं, और कुछ आ, कुछ चीज़ ऐसे होते हैं, कुछ विषय ऐसे होते हैं जिन पर केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें शिक्षा का, तो जो शिक्षा है वो किस पर है, तो वो एक तरह से समवर्ती सूची है, क्योंकि आपने देखा होगा कि अगर जो कानून केंद्र में होते हैं वही राज्य में भी लागू होते हैं। अगर हम बात करें, अभी आपने देखा होगा जैसे अगर यहाँ पे जो नई शिक्षा नीति लागू होने जा रही है तो वो केंद्र के साथ साथ राज्यों में भी लागू होगी। तो इस प्रकार से जो शिक्षा विषय है वो आपका समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे वही बताया गया कि जो समवर्ती सूची जो है वो कहाँ से लिया गया, तो वो ऑस्ट्रेलिया से लिया गया और इस सूची में केंद्र और राज्य दोनों के कानून बनाने का अधिकार होता है। और इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि भारतीय संविधान का हृदय और आत्मा जो है वो आर्टिकल बत्तीस को कहा जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से इंपॉर्टेंट जो नोट्स हैं वो हमने यहाँ पे बना लिए हैं और यही जो एग्जाम में पूछे गए थे। और चलिए आपको एक बार दिखा देते हैं कि क्या क्या एग्जाम में पूछा गया था। तो ये 2018 का पेपर इसमें पूछा गया था, क्वेश्चन नंबर 140 जो अभी हमने आपको बताया कि भारत के संविधान में प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी शब्द जोड़े गए थे, तो ये जोड़े गए थे बयालीसवां संशोधन द्वारा। इसके बाद अगर हम बात करते हैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था 2018 में ही इसी चैप्टर से, तो वो था यहाँ पे ये देखिए कि भारत में संविधान को अंगीकृत किया गया था, तो ये कब किया गया था, तो ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, तो डी ऑप्शन सही दिया गया है। इसके बाद था हम बात करें ये 2017 का पेपर है, तो कौन सा अनुच्छेद भारतीय संविधान के हृदय और आत्मा का कहलाती है, तो वो था आर्टिकल बत्तीस यानी अनुच्छेद बत्तीस, तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही दिया गया है। अब देखिए कुछ यहाँ पे एनसीईआरटी में कुछ पॉइंट हैं, इसको हम आपको एनसीईआरटी की बुक में ही आपको बता देते हैं। तो इस एनसीईआरटी बुक में आप देख सकते हैं यहाँ पे संविधान के जो प्रमुख लक्षण इसमें क्या क्या है। तो उसमें यहाँ पे एक संघवाद भी दिया गया है। संघवाद का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है कि देश में एक से ज़्यादा स्तर पर सरकारों का होना। हमारे देश में राज्य स्तर पर भी सरकारें हैं और केंद्र पर भी। पंचायती राज व्यवस्था शासन का तीसरा स्तर है। तो इस प्रकार से जो अगर हम बात करें तो अलग अलग राज्यों में और केंद्र में अलग अलग सरकारें होती हैं, उसी को संघवाद कहा जाता है। इसके बाद यहाँ पे जो संसदीय शासन पद्धति है, इसका मतलब क्या हुआ, तो सरकार के सभी स्तरों को प्रतिनिधि का चुनाव लोग खुद करते हैं और इसी को क्या कहा जाता है, संसदीय शासन पद्धति कहा जाता है। इसके बाद अगर हम बात करें शक्तियों का बंटवारा, तो संविधान के अनुसार जो सरकार है वो तीन अंग होते हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। विधायिका में हमारे जो निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं, कार्यपालिका ऐसे लोगों का समूह है जो कानून को लागू करने और शासन चलाने का काम करती है, और न्यायालयों की व्यवस्था न्यायपालिका को कहा जाता है। तो इस प्रकार से इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये आपको पता होगा, इसलिए हमने इसको ज़्यादा यहाँ पर हमने नोट नहीं किए हुए हैं, क्योंकि नॉर्मल से पॉइंट हैं जो आप सभी को पता होंगे। तो इस प्रकार से दिया गया। इसके अलावा यहाँ पे अगर हम बात करें जो हमारे कुछ अधिकार हैं, उसमें आपको ये याद रखना है कि हमारा समानता का अधिकार है। तो समानता का मतलब ये होगा कि कानून की नज़र में सभी लोग समान हैं। मतलब इसका ये हुआ कि कानून सबके लिए बराबर, सबको सुरक्षा देता है, जाति धर्म लिंग के आधार पर कोई भेदभाव नहीं कर सकता। इसके अलावा स्वतंत्रता का अधिकार की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हर किसी व्यक्ति को अभिव्यक्ति का भाषण देने की स्वतंत्रता, सभा, संगठन, इन सभी की यहाँ पर और कारोबार करने का ये सब का अधिकार है। शोषण के विरुद्ध अधिकार, इसमें कहा गया है कि संविधान में कहा गया है कि मानव व्यापार के लिए यहाँ पे अगर हम बात करें श्रम और चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को मजदूरी पर रखना अपराध है। इसके अलावा यहाँ पे कहा गया धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, यानी आपको किसी भी धर्म के हैं तो आपके धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है और प्रत्येक व्यक्ति अपनी इच्छा से कोई भी धर्म अपना सकता है, ये कहा गया। इसके साथ यहाँ पे सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार, यानी सभी को पढ़ने लिखने का भाषाई आधार पर ये अधिकार यहाँ पे दिया गया है। और इसके अलावा संवैधानिक उपचार का अधिकार, यानी किसी भी नागरिक को लगता है कि राज्य द्वारा उसकी किसी मौलिक अधिकार का उल्लंघन हुआ तो अधिकार का सहारा लेकर के अदालत में जा सकता है। तो ये छोटी सी चीज़ें थी, इसलिए हमने ज़्यादा इसको नोट नहीं किया, तो इसको आपको यहीं पे बता दें। तो इस प्रकार से यहाँ पे दिया गया है और मौलिक अधिकार के बारे में दिया गया है, तो इस प्रकार से देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये चैप्टर हमारे यहाँ पे ख़त्म होता है और जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको हमने नोट कर लिया है, तो बिल्कुल आप भी ज़रूर नोट कर लिए क्योंकि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं।